My dear student, guys and friends, today I am going to tell you very excellent, very amazing structure in English. English का बड़ा ही सुपर डुपर स्ट्रक्चर बताने वाले हैं आज आपको। Use of about to. About to का प्रयोग कब करते हैं? जब कोई कार्य निकट भविष्य में होने वाला हो, कार्य हुआ नहीं है, होने वाला है, कोई कार्य होने को है, होने वाला है। इसके हिंदी वाक्य में आता है होने वाला है, होने को है, को है, वाला है। इस तरह के सेंटेंस पर वाक्य फिनिश होता है, इस तरह की बात पर वाक्य फिनिश होता है। Today you are learning special English structure use of about to. जब कोई कार्य होने को हो, होने वाला हो, हुआ नहीं है, होने वाला है, तब अबाउट टू का प्रयोग करते हैं। अबाउट टू के बाद सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, इसमें is, am are, was, were present या पास्ट टेंस में, इसके बाद अबाउट टू, इसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, इसके बाद object. I mean to say in sentence में हेल्पिंग वर्ब व मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दोनों का प्रयोग साथ साथ चलता है। एक बार फिर देख लीजिए आप formula, subject plus helping verb plus about to plus first form of verb plus object. जब कोई कार्य निकट भविष्य में होने को हो, होने वाला हो, तब अबाउट टू का प्रयोग करते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं, पहले सेंटेंस पर आते हैं। आपको एक एक सेंटेंस को ध्यान से देखना है और खासकर बोर्ड एग्जाम के स्टूडेंट के लिए बड़ा ही सुपर डुपर रहने वाला है का फार्मूला। और आपको एक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, यदि आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त करने हैं तो आने वाले एग्जाम की हर तरह की वीडियो डालने वाले हैं हम, उसमें चाहे ग्रामर हो, चाहे डीप ग्रामर हो, चाहे लिटरेचर हो। आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बोर्ड एग्जाम में एक्सीलेंट मार्क्स गारंटी के साथ प्राप्त करें। पहले सेंटेंस पर आते हैं, वह अब जाने वाली है। सेंटेंस को देखकर पता लग रहा है जाने वाली है, गई नहीं है, यानी कोई कार्य निकट भविष्य में होने वाला है, हुआ नहीं है। अब आप फार्मूले के अनुसार देख लीजिए सेंटेंस को, she is about to go now. She is about to go now. Present tense में is M R का प्रयोग करेंगे, पास्ट टेंस में वाज वर का प्रयोग करेंगे। Subject plus helping verb plus about to plus first form plus object. ध्यान से देखिए आप, she is about to go now. The next sentence, ट्रेन स्टेशन पर आने वाली है, आई नहीं है, आने वाली है। The train is about to arrive, arrive मैंने आना पहुंचना, एट द स्टेशन. यहाँ कम का प्रयोग नहीं करेंगे क्योंकि आना पहुंचना यहाँ मतलब है पहुंचने वाली है, तो पहुंचने की English है अराइव। कम का मतलब केवल आना होता है और अराइव का मतलब आना या पहुंचना होता है। तो यहाँ पर subject plus helping verb plus about to plus first form of verb plus object. Object यहाँ पर द स्टेशन है। अगले सेंटेंस पर आते हैं। पक्षी उड़ने ही वाले थे, उड़े नहीं, उड़ने वाले थे। The birds were about to fly, the birds were about to fly. सूर्य छिपने ही वाला है, छिपा नहीं है, छिपने वाला है। जब कोई कार्य निकट भविष्य में होने वाला हो, कार्य हुआ नहीं है, एक्शन डन नहीं है, होने वाला है। The sun is about to set, तब अबाउट टू का प्रयोग करते हैं। बड़ा ही सुपर डुपर English स्ट्रक्चर। अगले सेंटेंस पर आते हैं। प्रार्थना की घंटी बजने ही वाली थी, बजी नहीं है, बजने ही वाली थी। The prayer bell was about to ring, the prayer bell was about to ring. बारिश होने ही वाली है, हुई नहीं है, होने ही वाली है। It is about to rain, it is about to rain. अगले सेंटेंस पर आते हैं जो बड़ा ही सुपर डुपर कुछ हटके है सेंटेंस थोड़ा सा। अब तक आपने एक पार्ट देखा, इसमें दो पार्ट हैं। चोर भागने ही वाला था, एक एक्शन तो ये हो गया कि पुलिस ने उसे पकड़ लिया, दूसरा एक्शन ये हो गया, दो कार्य साथ साथ चल रहे। The thief was about to run away when the police caught him. ऐसे सेंटेंस में कोमे का प्रयोग करते हैं, पहले सेंटेंस के बाद कोमा लगा देंगे। The thief was about to run away when the police caught him. बाद का सेंटेंस पास्ट टेंस में है, कैच की सेकंड हम कॉट पकड़ लिया, यानी कि पास्ट टेंस। वह कुएं में गिरने वाली थी कि मैंने उसे बचा लिया। She was about to fall into the well when I saved her. She was about to fall into the well when I saved her. हम कुछ ही दिन में कश्मीर जाने वाले हैं। We are about to go to Kashmir in a few days, यानी कि गए नहीं हैं, जाने वाले हैं। जब कोई कार्य निकट भविष्य में होने वाला हो तब अबाउट टू का प्रयोग करते हैं। अब अंतिम सेंटेंस पर आते हैं। रोहित ऑफिस से आने ही वाला है, आया नहीं है, आने वाला है, अभी ऑफिस में ठहरा हुआ है।
Rohit is about to come from office. तो my dear student, guys and friend, English में किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए, चाहे आप स्टूडेंट्स हैं, चाहे आप व्यापारी हैं, चाहे आप एडल्ट हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं आप, किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए, डीप ग्रामर के लिए, सुपर फास्ट इंग्लिश के लिए, यूट्यूब पर हमारे चैनल स्पोकन जलालाबाद और कह सकते हैं learn English with Adesh Sharma sir को लाइक।